देश की जनसंख्या दरिद्रता की तरफ चली जाती है, उनको पाँच किलो अनाज दे देते और इनके सत्तावन दोस्त जो है वो सत्तावन दोस्तों को पच्चीस लाख करोड़ रुपए बैंक पे ऑफ कर देती, माफ़ कर देती है। यहाँ ये पैसा सारा का सारा जा रहा है और उसके ऊपर जनता अगर प्रतिक्रिया नहीं देती होगी, जनता अगर सोचती नहीं होगी और इसको नियति मानती होगी। सबसे दुखद बात यह है कि नियति अगर तुमने ये मान लिया, अव्यवस्था को नियति मान लिया, भ्रष्टाचार को नियति मान लिया, गरीबी को नियति मान लिया, शोषण को नियति मान लिया, जितने ये सारे अव्यवस्था के पार्ट है इसको अगर नियति मान लिया तो फिर हम कौन से काल में जीना चाहते हैं और किस तरीके से जीना चाहते हैं। विवाद किस बात पर होता है? हनुमान चालीसा पर। विवाद किस बात पर होता है? अजान पर। विवाद किस बात पर होता है कि एक तरफ योगी है, दूसरे तरफ भोगी है। यहाँ तो मुझे ज़्यादा दिखाई देते रोगी दिखाई देते हैं, योगी और भोगी तो नहीं है, मगर यहाँ का विरोधी पार्टी जो है ये सब रोगी दिखाई देते हैं मुझे। ये मानसिक रोगी हो गए हैं सारे के सारे, और ये जनता को भी मानसिक रोगी बनाने पर उतारू है, आमदा है। ये चाहते हैं कि जनता मानसिक रोगी बन जाए और हमारी जिम्मेवारी समाप्त हो जाए। सारी जिम्मेवारी भगवान की होगी, अल्लाह की होगी या नियति की होगी, उसके ऊपर ध्यान दे जनता। ये वो सोच रहे हैं और उस तरीके से जनता को बरगला भी रहे और समझा भी रहे।
पेट्रोल के बढ़ते दामों को लेकर राज्य सरकार और केंद्र सरकार में तू तू मैं मैं बहुत ज़ोरदार शुरू हो चुकी है। इस वक्त हमारे साथ किसान सेवा संघ के राष्ट्रीय अध्यक्ष अविनाश काकड़े सर है। तो सर क्या कहना चाहिए?
नमस्कार।
राज्य सरकार केंद्र सरकार को जिम्मेदार मानती है, केंद्र और राज्य सरकार केंद्र को, केंद्र राज्य सरकार को, आ एक दूसरे से आपस में तू तू मैं मैं चल रही है।
नहीं ठीक है, राजनीति कर रहे हैं मगर लोगों को सच समझना चाहिए। वो तो दोनों राजनीति कर रहे हैं, ये भी राजनीति कर रहे हैं, वो भी राजनीति कर रहे हैं, मगर किसकी राजनीति ज़्यादा घातक है ये समझने की आवश्यकता है। क्या हो गया सलाह, फिलहाल जो जिसके बारे में मैं ज़्यादा चिंतित हूँ ये है कि हम धर्म के बारे में, जाति के बारे में बहुत जल्दी प्रतिक्रिया देते हैं। सिलेक्टिव प्रतिक्रिया हो गई हमारी। जैसे अभी मैंने नागपुर में देखा कि विहार के सामने भी हनुमान चालीसा हम गा रहे हैं। भाई विहार के सामने हनुमान चालीसा गा रहे हो, जिस विहार में वो तो लोग थे ही हिंदू, क्यों उसको क्यों बने वो बौद्ध? इसलिए बने कि उनको अपने अच्छा व्यवहार नहीं दिया, सौतेला व्यवहार दिया। मैंने पिछले वक्त भी बताया था कि मुसलमान भी इसलिए नाइनटीन परसेंट मुसलमान इसलिए बने कि उनको बराबरी का दर्जा हिंदू समाज में नहीं दिया, हिंदू धर्म में नहीं मिला, इसीलिए हुए। मगर चिंता इस बात की है कि लोग सिलेक्टिव प्रतिक्रिया करने लग गए हैं। पहले कुछ भी थोड़ा सा बढ़ जाता था, कम ज़्यादा होता था, तो लोग प्रतिक्रिया स्वरूप रास्ते पे आते थे, बोलते थे, ना आंदोलन करें मगर बोलते थे। आज कैसे हो गया कि जो पहले पुराने काल में था कि गरीबी, अशिक्षा, अत्याचार, शोषण, इसको नियति मान लिया था हमारे समाज ने। इसको जगाने के लिए दो तीन सौ साल लगे थे कि ये सब नियति नहीं है भाई, ये शोषण का नतीजा है। ये जो नियति मानने का प्रकार है, तो आज वो महंगाई को भी नियति मानने लग गए हैं।
महंगाई, उसको लगता नहीं है कि शासन और प्रशासन की गलतियों की वजह से महंगाई हो गई, उसको लगता है ये नियति है। आप देखना कि सौ रुपये से कम जब पेट्रोल था, सत्तर रुपये पचहत्तर रुपये था, तो वहाँ जाके लड़ते थे लोग, ये साला ऐसा हो गया, सरकार क्या कर रही है, ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है, इस लड़ते थे। अभी जाता है चुपचाप पेट्रोल भरता है, जेब से पैसे निकालता है, उसको दे देता है और घर वापस जा जाता है। ये बहुत खतरनाक है।
नियति जो आप बोल रहे हैं, हम चाहेंगे थोड़ा इसको आप बताएं, नियति में मतलब क्या है इसका मतलब?
नियति का मतलब होता है कि जो भगवान का दिया हुआ है इसको हम बदल नहीं सकते। नियति का मतलब है कि हाँ, जैसे आप बोलते हैं इंशाअल्लाह माशाअल्लाह, तो मतलब ये अल्लाह की देन है।
मतलब जो भी हो रहा है हमारे कर्मों का नतीजा, ऐसा मान। जी
तो ये भगवान की देन नहीं है। ये महंगाई, अशिक्षा, बेरोजगारी, ये जो है ये भगवान की देन नहीं हो सकती, ये किसी व्यवस्था की देन है। तो ये व्यवस्था की देन न मानते हुए जब हम नियति की देन मानते हैं, मुसलमान मानता है तो उसकी अवस्था दुरावस्था हो गई है।
जी बिल्कुल,
ऐसी आज हिंदुओं की अवस्था होने जा रही है कि ये भी उसी रास्ते पर चले हैं, क्योंकि मैंने कई बार आपको बोला कि जो कट्टर है वो हिंदू नहीं, हिंदू है वो कट्टर नहीं। व्यवस्था की तरफ देखने का नज़रिया अगर नहीं बदला तो इससे पार पाना बहुत कठिन हो जाएगा। हम अगर उसको नियति मानते हैं, हमारी अशिक्षा को, हमारे रोजगार को, हमारी कुव्यवस्था को, हमारी जाति प्रथा को, हमारी सती प्रथा को, हमारे विधवा केशवपन को अगर नियति मान लेते हम, तो उसमें परिवर्तन आता क्या? नहीं आता परिवर्तन। हमारे बहुपत्नीत्व था यहाँ पर, सगी बेटी से शादी करने का रिवाज था, सगी नातन से शादी करने का जो रिवाज था, उसको अगर नियति मान लेते, या आ, आ, एक महिला के पांच पति होने का भी रिवाज था, उसको अगर हम नियति मान लेते और उसी के साथ चलते तो क्या अवस्था होती? जैसे आपके धर्म में, मुस्लिम धर्म में एक बहन सगी बहन छोड़ दिए तो बाकी सब बहनों के साथ में शादी हो सकती है। इसको आप लोगों ने एक विचित्र तरीके से वो इंशाअल्लाह माशाअल्लाह करके उसको अपने इसमें जोड़ दिया। वैसे ये मानने लग गए जिसमें परिवर्तन हो रहा था, जिस धर्म में मोहम्मद साहब ने जैसा इस्लाम में परिवर्तन किया, उनके रहते हुए उनकी बेगम को नमाज पढ़वाया, मैंने नमाज पढ़ने के लिए उनको प्रेस्ट बनाया, प्रिस्ट बनाया। तो ये इतना बड़ा परिवर्तन था, शिक्षा पर जोर दिया। ये परिवर्तन समाज में जब थम जाता है तो वो समाज अंधविश्वासी हो जाता है, वो समाज अंधेरे की तरफ दौड़ने लग जाता है। ये बात अभी हिंदुओं को भी समझाने की ज़रूरत है, क्योंकि इनको ये समझाया गया है कि मुसलमान कट्टर हो गए तो तुमको भी कट्टर होना चाहिए। तो इस तरीके से समाज ना बढ़ेगा ना समाज चलेगा। मैं बहुत खुश हूँ कि आज मुसलमान बोलते नहीं होंगे मगर करना शुरू कर दिया है उन्होंने। बच्चों पर नियंत्रण करना शुरू कर दिया है, एजुकेशन की तरफ उनकी भागदौड़ शुरू हो गई है, नौकरी का महत्व उनको समझने लग गया। बोलते नहीं है, आरक्षण नहीं मांगते वो, मगर बदलाव आ रहा है, बहुत यानी गजब तरीके का बदलाव आ रहा है और उसका मैं स्वागत करता हूँ।
बदलाव आ रहा है।
वो बदलाव को वो चाहिए, वो बदलाव समाज को आगे बढ़ने के लिए इस तरीके का बदलाव चाहिए।
अब, अब बात रही कि ये जो पेट्रोल और डीजल का एक दूसरे के विरोध में जो थोपने का काम चल रहा है, इसमें हम कुछ सच्चाई समझते हैं। सच्चाई क्या है तो इसको मैं फैक्ट और फिगर के साथ में समझाता हूँ आपको कि महाराष्ट्र सरकार बोल रही है कि पिछले साल हमारे 26,500 करोड़ रुपए डीजल और टैक्स पे और उसके सरचार्ज पे केंद्र सरकार ने इकट्ठा करके ले गई। कितना?
छब्बीस हज़ार
छब्बीस हज़ार पाँच सौ रुपये।
करोड़ रुपए।
हाँ, पाँच सौ करोड़, छब्बीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए ले गई। दिया कितना? तो ठन ठन गोपाल, रिटर्न नहीं दिया। एक तरफ सरकार बोल रही है, सरकार के सारे महकमे केंद्र सरकार के बोल रहे हैं कि 26 लाख करोड़ का फायदा हुआ है डीजल और पेट्रोल से
केंद्र सरकार,
केंद्र सरकार को 26 लाख करोड़ का फायदा हुआ। उसका डिस्ट्रीब्यूशन क्या हुआ ये बताने को वो तैयार नहीं है। दूसरी बात, जब कोरोना काल था तो कोरोना काल में जीरो मूल्य पर पेट्रोल डीजल मिल रहा था, कई दिन मिला वो। वो जीरो मूल्य में अगर प्रोसेसिंग चार्ज 20% भी पकड़ दिया है, 20 रुपये पकड़ा जाए तो 80% सरकार के टैक्सेस थे।
कोरोना काल में भी।
कोरोना काल में भी 80% टैक्सेस थे। वो कोरोना काल के 2 साल जो थे, वो पहले साल 3,40,000 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है केंद्र सरकार को, 3,40,000 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। और अभी पिछले साल जो साल गया है इसमें तीन लाख उन्नबे करोड़, तीन लाख उन्नबे करोड़ छः सौ बाईस, छः सौ कुछ रुपए है, उस उतना प्रॉफिट हुआ है। तो आप एक तरफ प्रॉफिट भी कर रहे हो, आप एक तरफ महंगाई भी बढ़ा रहे हो।
अब इतना आपने प्रॉफिट बताया, लेकिन अभी मोदी जी का जो लेटेस्ट बयान चल रहा है पेट्रोल को लेके कि तमाम राज्य सरकार से मैं विनती करता हूँ।
मैं, मैं बता देता हूँ, डिटेल थोड़ा सा आने दो इसको पूरा। इसमें उनका कहना है, एक मंत्री बोलता है कि हम कोरोना के टीके जो फ्री में लगा रहे उसके लिए पैसा है, उसका यूज़ करते हैं हम। दूसरा मंत्री बोलता है नहीं नहीं रास्ते बनाने के लिए यूज़ करते हैं। तीसरा मंत्री इनका बोलता है कि भाई जो आपको फ्री में अनाज बांटा जा रहा है वो कहाँ से आ रहा है, वो उस पैसे से आ रहा है। चौथा मंत्री क्या बोलता है कि जो कांग्रेस ने बॉन्ड खरीदा था उसके वजह से ये महंगाई हो रही कि बॉन्ड के पैसे वापस देना है। अब मैं बॉन्ड की सच्चाई बता देता हूँ आपको। बॉन्ड का मतलब क्या होता है कि जब सरकार को अचानक पैसे नहीं निकालना है, रिजर्व फंड से नहीं निकालना है, फॉरेन फंड से नहीं निकालना है, जिससे मार्केट में हलचल ही हो जाए, ऐसे वक्त सरकार बॉन्ड जारी करती है। आपने देखा होगा किसान बॉन्ड जारी हुए, ऐसे विभिन्न कई तरीके के बॉन्ड जारी होते, गोल्ड बॉन्ड जारी हुए, वो बॉन्ड के द्वारा सरकार पैसे इकट्ठा करती है। तो ये पेट्रोल बॉन्ड भी निकाला था। ये पेट्रोल बॉन्ड की शुरुआत हुई थी 2002 में।
2002 में अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार थी, तो ये रास्ता जो खोला था बॉन्ड का, जिसकी ये चिल्लप मचा रहे हैं, वो अटल बिहारी, पंडित अटल बिहारी वाजपेयी जी ने खोला था और उन्होंने 9000 करोड़ के बॉन्ड इशू किया था। वो बॉन्ड किसको जाते हैं? तो ऑयल मार्केटिंग कंपनियों को वो बॉन्ड दिए जाते हैं कि भैया हम ब्याज समेत आपको देंगे। उनको भी ठीक रहता है, एक साथ पैसा उनको भी क्या करना है, तो वो किस्तों में पैसा लेने के लिए राजी हो जाते हैं क्योंकि उनको दाम के ऊपर ब्याज भी मिल जाता है, तो उसके लिए वो कंपनी तैयार हो जाती है। अब ये उन्होंने जो बॉन्ड दिए थे, मनमोहन सिंह जी ने कब बॉन्ड दिए? तो 2000 जो 5 और 6 का आर्थिक वर्ष है उस वक्त उन्होंने बॉन्ड लिए, और 2009 और 10 का जो आर्थिक वर्ष है उसमें बॉन्ड लिए। उस समय जो ऑयल की कीमत थी एक सौ सैंतालीस डॉलर प्रति बैरल थी। आपने देखा होगा कि उसके बाद धड़ाधड़ कीमतें गिरना शुरू हो गए और मोदी जी भाषण दे, देने लग गए कि भाग्यशाली आदमी को आपने प्रधानमंत्री बनाया, मैं भाग्यशाली हूँ इसलिए ये सारे दाम कम हो गए। ठीक, अब ये दाम कम हो गए, भाग्यशाली थे, मगर थोड़ा सा दुर्भाग्य उनके साथ में आया कि एक उन, उनके कभी-कभी मतलब ये हाईएस्ट पीरियड बता रहा हूँ मैं, 114 रुपये तक डीजल पेट्रोल के दाम पहुँचे थे, मतलब बैरल के जो डॉलर थे वो 114 तक हाईएस्ट थे। अभी तो 101 रुपये चल रहा है। मगर जब फ्री में मिल रहा था उस वक्त भी वही दाम थे, बढ़ ही रहे थे। जब अब थोड़ा सा कीमत बढ़ा के मिला उस वक्त भी वही दाम थे। उसका कारण बताता हूँ मैं। उसके कारण अगर आप गिनने लग जाओ तो ये बॉन्ड जो इशू किया था, टोटल का कर्जा जो बॉन्ड इशू किए थे वो 1,40,000 के बॉन्ड दिए थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, हाँ, हाँ, मनमोहन सिंह जी ने। अटल बिहारी जी ने 9,000 करोड़ के बॉन्ड जारी किए थे, वो पैसा मनमोहन सिंह जी ने पेड कर दिया था। उन्होंने नहीं बोला था कि ये पूर्ववर्ती सरकारों ने बॉन्ड, भाई 2002 में 9,000 करोड़ का मूल्य क्या होता है, बहुत ज़्यादा मूल्य होता है, है ना। उन्होंने कभी नहीं चिल्लाया, उन्होंने वो वापस किए और ये दो दो वर्ष में उन्होंने 1,40,000 करोड़ के बॉन्ड इशू कर दिए। उसमें से तिरपन हज़ार करोड़ का पेमेंट भी कर दिया उन्होंने, मतलब आधे से आधा पेमेंट हो गया था, आधा पेमेंट से आधे से थोड़ा ज़्यादा पेमेंट हो गया था। अब जो बचे थे उसके ऊपर इन्होंने फिर बॉन्ड किए, इन्होंने जगह जगह पर अपने तरीके से, जो आप अभी बोलते बेच तो सब देते, सत्तर साल में क्या किया भाई, सत्तर साल में क्या किया, ये तो आप बेच बेच के बता रहे हो कि ये बेचा ये सत्तर साल का था, ये बेचा ये सत्तर साल का था, इस तरीके से बेचा ये सत्तर साल का था, क्योंकि पहले तो नहीं था, असेट तो बनाया बाद में ही, जो थोड़े बहुत असेट थे अंग्रेजों के बनाए हुए वो भी आपने रेल सेल गेल भेल सब बेच दिया। तो ये गेल भेल जो है वो तो बाद में बनाया है, तो क्या बनाया है उसका जवाब तो आप ही खुद दे रहे हो कि हम जो बेच रहे हैं वही बनाया है, वो किसी के पिताजी का तो था नहीं यहाँ। तो उसके बाद में इन्होंने अभी तक कितना दिए बॉन्ड के, 3,500 करोड़ और 1,750 करोड़ रुपए, यही दो किस्तें दिए। अभी दस हज़ार दस हज़ार करोड़ और दस दस हज़ार की दो किस्तें अभी बकाया है, देने की है। तब भी ये चिल्लाते हैं कि बॉन्ड के पैसे देना इसलिए होता है। और मैंने शुरुआत में ही आपको बताया कि प्रॉफिट कितना हुआ, तीन लाख चालीस हज़ार करोड़ और तीन लाख उन्नबे छः सौ कुछ करोड़ रुपए दो साल में प्रॉफिट हो गया, तब भी रोना रोते हैं। अब बची बात कि क्यों हो रहा है पेट्रोल डीजल महंगा, ये महत्वपूर्ण बात है। तो पेट्रोल डीजल महंगा होने का कारण आप देख लीजिए क्या है। एक अगस्त 2014 उस दिन का फिगर देता हूँ मैं आपको। उस दिन पेट्रोल का बेसिक प्राइस, बेसिक प्राइस मतलब उसको निकालना, उसको खरीदना, उसको लाना, रिफाइनरी में ले जाके उसको क्लीन करना और उसका ट्रांसपोर्टेशन पेट्रोल पंप तक करना, इसको बोलते हैं बेसिक प्राइस। ये बेसिक प्राइस उस वक्त था अड़तालीस रुपये पचपन पैसे पेट्रोल का, और डीजल का था सैंतालीस रुपये सत्ताईस पैसे 2014 में, एक अगस्त 2014।
2014 में।
ये फिगर जो मैं बता रहा हूँ ये गूगल पर अवेलेबल है। कोई भक्त अगर आपको कुछ ये कहता है, सवाल पूछता है, तो बोलना गूगल पे जाके देख ले। अब उस वक्त जो केंद्र सरकार यानी केंद्र सरकार का जो टैक्स था एक लीटर पर नौ रुपये अड़तालीस पैसे था पेट्रोल पर। कितना?
नौ रुपये अड़तालीस,
ये ध्यान रखो, फिगर ध्यान रखो, क्योंकि ये जो जगलरी करते हैं, ये फिगर में जगलरी करते हैं। सीएजी को मार दिया, सीएजी अब कुछ बता नहीं, बताता नहीं, विनोद राय ने जितना बोला था सरकारी, अब तो कोई सीएजी बोलता नहीं है, अब कोई सरकारी नौकर बोलता नहीं है। तो ये इसीलिए आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है, समझाने की ज़रूरत है कि कितना टैक्स था पेट्रोल पर, नौ रुपये अड़तालीस पैसे, और डीजल पर कितना टैक्स था उस वक्त 2014 में, तो तीन रुपये सत्तावन पैसे। कितना था?
तीन रुपये सत्तावन।
तीन। अब राज्य सरकार जिनके ऊपर ये आरोप लगाते उस वक्त उनका टैक्स कितना था? पंद्रह रुपये सदुसठ पैसे, सिक्सटी सेवन पैसे, पंद्रह रुपये। राज्य सरकार चौदह में इतना टैक्स लेती थी। केंद्र लेता था नौ रुपये अड़तालीस पैसे और राज्य लेता था पंद्रह रुपये सिक्सटी सेवन पैसे, ठीक है। और डीजल पर कितना लेते थे राज्य सरकार? दस रुपये पच्चीस पैसे। केंद्र लेता था तीन रुपये सत्तावन पैसे और राज्य लेती थी दस रुपये पच्चीस पैसे, ठीक है। अब हम देखते हैं कि विकासशील मोदी शासन की बात करते हैं, तो मैं चार नवंबर 2021 का फिगर देता हूँ आपको। चार नवंबर 2021 को पेट्रोल का बेसिक प्राइस था अड़तालीस रुपये छत्तीस पैसे। पहले कितना था? अड़तालीस रुपये पचपन पैसे। अभी कितना है? अड़तालीस रुपये छत्तीस पैसे, मतलब कम हो गया, कुछ पैसे से कम हो गया, ठीक है। डीजल प्राइस उस वक्त था सैंतालीस रुपये सत्ताईस पैसे, अभी कितना है? उनपचास रुपये उनसत्तर पैसे, थोड़ा सा बढ़ा है डीजल प्राइस। मगर अब टैक्स की कमाल करामात देख लीजिए, टैक्स की कमाल देख लीजिए। उस वक्त टैक्स था नौ रुपये अड़तालीस पैसे पेट्रोल पर, आज टैक्स है बत्तीस रुपये नब्बे पैसे।
बात समझे? कहाँ पेट्रोल डीजल का ये है, केंद्र सरकार क्या कितना गुल खिला रही है। अब सबको पता है कि ट्रांसपोर्टेशन का दाम बढ़ गया, डीजल का दाम बढ़ गया, तो किसानी की ऊपर, उपज के ऊपर प्रेशर आता है, किसानों के ऊपर प्रेशर आता है, ट्रांसपोर्टेशन पे प्रेशर आता है, जीवन आवश्यक वस्तुओं पर प्रेशर आता है। उस वक्त केंद्र सरकार ले रही थी तीन रुपये सत्तावन पैसे, अभी की केंद्र सरकार ले रही इकतीस रुपये अस्सी पैसे। मजाक है, मजाक चल रहा है। आरोप प्रत्यारोप करना बहुत आसान है। फैक्ट्स और फिगर क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं कि आपने दस गुना टैक्स बढ़ा दिया, दस गुना।
दस गुना बढ़
और उस वक्त जो राज्य सरकार जो लेती थी, केंद्र सरकार जो लेती थी, अभी वो बताया दस बत्तीस रुपये नब्बे पैसे और इकतीस रुपये अस्सी पैसे। राज्य सरकार उस वक्त लेती थी पंद्रह रुपये सड़सठ पैसे। अभी अलग अलग राज्यों के पंद्रह रुपये से सत्रह रुपये टैक्स है राज्य का। कितना बढ़ा? एक आध दो रुपये फालतू हो गया। जिसको कम करने की बात आदरणीय मोदी जी करते हैं, वो एक आध दो रुपये फालतू में बढ़ा है किसी किसी स्टेट में, नहीं तो बाकी स्टेट में अपना वो रेशो मेंटेन करके रखा है। और डीजल पे कितना था? तो पहले दस रुपये पच्चीस पैसे था, अभी राज्यों का पंद्रह रुपये टैक्स हो गया है। वो भी कम ज़्यादा है, उसमें मैंने पंद्रह रुपये सारे राज्यों का नहीं है, उसमें भी कम ज़्यादा फिगर है। अब ये बताइए कि हमें ये समझ में नहीं आता क्या कि टैक्स किसका बढ़ गया और किसका नहीं बढ़ गया। मोदी जी वहाँ बैठ के जो भाषण देते हैं, कोरोना के लिए उन्होंने मीटिंग बुलाया था और बात पेट्रोल डीजल की कर दिया, तो उनका मंत्री शाम को, दोपहर में मीटिंग हुई, शाम को ये बोलता है वो कि हमारे ऊपर राज्यों के अड़तालीस हज़ार सात सौ चार करोड़ रुपए बकाया है। ज्ञान देने से बकाया वापस देना चाहिए था। आपके पास में विक्रमी डीजल और पेट्रोल का चार्ज और सरचार्ज और टैक्स आ गया, आपके पास में जीएसटी विक्रमी आ गया, लाखों करोड़ में जीएसटी इकट्ठा हो गया। आपने खुद स्टेटमेंट दिए थे, आपने रिजर्व बैंक से एक्स्ट्रा फंड भी ड्रॉ कर लिया, वो भी आपके पास में पैसा है। उसके बाद में आपने इनकम टैक्स के छापे भी डाले, वो भी पैसा आपने इकट्ठा कर लिया। आपने काला धन भी लाया होगा, आप बोल रहे तो काला धन भी लाया होगा, वो भी पैसा आपके पास में होगा। तो राज्यों का अपना शेयर देते क्यों नहीं हो? तमिलनाडु सरकार बोलती है कि एक हज़ार पचास करोड़ रुपए रोज विड्रॉ करके ले जाती है केंद्र सरकार पेट्रोल और डीजल के नाम से, और हमको देती कुछ नहीं है। महाराष्ट्र शासन ने भी बोला कि छब्बीस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए हमारे बकाया है आपके ऊपर, वो तुम दे दो तो हम कुछ करें, टैक्सेशन में रिबेट करें। अब राज्यों की हालत ये है कि दारू पर और पेट्रोल पर ही उनको कुछ मिलता है, एक्साइज और वो सारा, बाकी तो सारा केंद्र के पास चला जाता है। तो ये कैसी सरकार है, कैसे लोग हैं, ये झूठे लोग हैं। हर बात में झूठ बोलने का इनका जो फितरत है वो है। इन्होंने कोरोना काल में, जिस काल में सबको कुछ देना चाहिए था, अस्सी परसेंट तक टैक्स लिया। आज भी आपको बता देता हूँ कि सौ रुपये का अगर पेट्रोल होता होगा तो सिक्सटी सेवन रुपीज़ उसमें टैक्स है।
मतलब एक्चुअल डीजल पेट्रोल की कीमत कितनी है? तो तैंतीस रुपये, तैंतीस प्रतिशत डीजल पेट्रोल की कीमत है। क्यों लेते हैं टैक्स? जब बाहरी उत्पादन है, बाहर से आने वाला उत्पादन है, जनता को सस्ता मिलना चाहिए, इसलिए टैक्स कम करना चाहिए कि बढ़ाना चाहिए? मगर ये टैक्स बढ़ाते हैं और टैक्स बढ़ा के अपना इनकम बढ़ाते, फिर पैसे कहाँ जाते हैं? तो फोर्ब्स लिस्ट में अडानी पाँचवें नंबर पर आ जाता है। देश की जनसंख्या दरिद्रता की तरफ चली जाती है, उनको पाँच किलो अनाज दे देते और इनके सत्तावन दोस्त जो है वो सत्तावन दोस्तों को पच्चीस लाख करोड़ रुपए बैंक पे ऑफ कर देती, माफ़ कर देती है। यहाँ ये पैसा सारा का सारा जा रहा है और उसके ऊपर जनता अगर प्रतिक्रिया नहीं देती होगी, जनता अगर सोचती नहीं होगी और उसको नियति मानती होगी। सबसे दुखद बात यह है कि नियति अगर तुमने ये मान लिया, अव्यवस्था को नियति मान लिया, भ्रष्टाचार को नियति मान लिया, गरीबी को नियति मान लिया, शोषण को नियति मान लिया, जितने ये सारे अव्यवस्था के पार्ट है, इसको अगर नियति मान लिया तो फिर हम कौन से काल में जीना चाहते हैं और किस तरीके से जीना चाहते हैं? विवाद किस बात पर होता है? हनुमान चालीसा पर। विवाद किस बात पर होता है? अजान पर। विवाद किस बात पर होता है कि एक तरफ योगी है, दूसरे तरफ भोगी है। यहाँ तो मुझे ज़्यादा दिखाई देते रोगी दिखाई देते हैं, योगी और भोगी तो नहीं है, मगर यहाँ का विरोधी पार्टी जो है ये सब रोगी दिखाई देते हैं मुझे। ये मानसिक रोगी हो गए हैं सारे के सारे, और ये जनता को भी मानसिक रोगी बनाने पर उतारू है, आमदा है। ये चाहते हैं कि जनता मानसिक रोगी बन जाए और हमारी जिम्मेवारी समाप्त हो जाए। सारी जिम्मेवारी भगवान की होगी, अल्लाह की होगी या नियति की होगी, उसके ऊपर ध्यान दे जनता। ये वो सोच रहे हैं और उस तरीके से जनता को बरगला भी रहे और समझा भी रहे।